अब से पताए आपका नाम क्या है रंजे फोन कर्चोड़ी क्या हो आप अगर आएंगे तो जब भी आईये भीया के दुकान पर आएगए गा आप लोगों लखना हो जाते हैं तो बहुत विराइटी का आम मिलेगा और इतनी फेमस कि हम क्या बता है आम तो लिए है भईया कि दुकाने सारे आम लिये थे भैया के खा के भी देखें बैट के हम लोगों खाएं भी हैं और है प्रेम से खिलाएं भी हम लोगों को दिखाएं भी यहां सारे विराइटे के आम हैं हमने पहले भी आप लोगों को दिखा दिये हैं भी दुबारा से दिखा रही हूं अब भैया का नाम है और आप जबाएंगे बस इतना famous आम देता है यहां कि कि हम बता भी नहीं सकते हैं कितना बड़ी आम मीठी मीठी आम अगम लोग तो बैठके खा लिए दो आम पता ही नहीं चला बहुत मीठा है बहुत अच्छा लगता है अब घर चलते हैं तो मैं इसी आम का केक बन केक बनाने के लिए मैंने यहां पर एक बड़ा सा आम लिया है बहुत बड़ा है आम तो यह मलिका आम है आम रपाली भी ले सकते हैं दोनों आम बहुत ही मीठे होते हैं अगर आपके पास दोनों ही आम नहीं है तो कोई सा भी आम चलेगा क्योंकि हमें सुगर तो ऐसे ही है लेकिके चिलका उतालेएं इसके चोटे-चोटे bit सिस कर लेते हैं तो कुछिस तरह से कि तो कुछिस तरह से हमारे निकल रहें बहुत ही अच्छा लग रहा है अ काटने में और हम बहुत गया आता है तो लेजिए मैंने सारे इसको काट लिये हैं और इसे ग्राइंडर जार में पीछ लेते हैं तो अभी हमें दरदरा पीछना है ज्यादा प्यूरी नहीं तयार करना है एक दरदरा साथ तयार कर लेते हैं तो कि इस तरह से हमने दरदरा कर लिया है और इसमें जाएगा चीनी तो इसे हम पीछ लेना है गड़ा सा बैटर तयार कर लेना है तो लेजी एक गड़ा सा बैटर मेरा तयार हो गया है कपी अच्छा कलर आया है अब इसमें एड़ कर देते हैं सूजी तो सूजी हमें कितना एड़ करना है जितना हमने चीनी लिया था उतना ही हमें सूजी एड़ करन ऑईल लिया है अब इसके साथ कुछ भी नहीं जाएगा और इसे गाड़ा सा बैटर तयार कर लेंगे लगी है इतनी मीठी आम होती है कि मख्या आना सुरू कर देदी किती भी सफाई करो पिर एक फ्लफी टाइप पे मैंने बैटर तयार कर लिया है और काफी फ्लफी लग रहा तो इसे हम एक काच के बाल में निकाल लेते हैं और देखिए इस तरह से कलर आया है में कलर डानने की जरूरत नहीं पड़ी काफी अच्छा कलर आया है अब इसे क्या करेंगे 30 मिनट के लिए रेश्ट पर रख देते हैं ढग कर 30 मिनट के बाद ही हमें कुछ भी करना है अगर 30 इससे ज्यादा भी हो जाएगा इस तब भी चलेगा कम नहीं होना चाहिए अगर कम हो रहा है तो आप कम से कम 25 मिनट के लिए रेश्ट पर रखिएगा तो काफी अच्छा आपका केक बनेगा तो हम यहाँ पर ढग कर 30 मिनट के लिए रख दे रहे हैं तो जब तक वो रेश्ट हो रहा है हमारा केक का बेटर तो यहाँ पर मैं जेम तयार कर ले रही हूँ तो यहाँ पर मैंने एक आम लिया है आम मेरा आम रपाली है बहुत मीठी आम होती है तो इसके साथ मैं जाएगा दो टीस्पून चीनी आपको चीनी नहीं लेना है तो मत काफी मीठी होती है क्यूंकि हमें लेना पड़ा है यहाँ प्रोड मैंने बैटर तयार कर लिया है कि नौस्टिक पैन है इसे में दाल देने हुए ईधे अगर पड़े रहते हैं तो अच्छा नहीं लगत है तो हमें यह ठायर करना है teď तो इस खान लेते हैं कि छानते Mmam मुझे लगा कि इसमे कोई भी रेश समझ में नहीं आ रहा है इसाम में देख लिए रहा है प्र дан अपनी तसलिक के लिए हम लोगों को चान लेना जरूरी है, तिहां मैंने सारे बैटर को चान लिया है, आम के बैटर को, आप इसे क्या करेंगे, धीमी आज पर हमें पकाना है, कम से कम 6-7 मिनट, तिहां मुझे लो फ्लेम पर बिल्कुल लो फ्लेम रहना चाहिए आपका, और तो देखिए कुछ इस तरह से होना चाहिए, थोड़ा सा और पकाएंगे, क्योंकि 6-7 मिनट हो गया है, तो बस हमें गैस को कर देना है बन, तो रख देते हैं इसे साइड में, अब बढ़ते हैं दूसरे स्टेप की तरफ, तुछ हैका, तो कि यहा अभी हमें कुछ भी अट नहीं करना आहिए, मैंगो, सूवजी के केक वाले में, अभी हमें इस साइड में रखताता है, क्योंकि आभी हमें गैस को पतीला आखराना है, क्योंकि वह हमें जरूरी होना, यह काफी फ्लफी हो गया था, तो इसे हम रख हिट हुआ होगा तो काफी अच्छा होगा इस पहले से तो यहां पहले मैं पतीले को रख दे रहे हूं साथ ही एक इस्टेंड रख दे रहे हैं और ढखकन लगा देते हैं यहां कोई प्लेट थाली जो भी हूँ आप लगा देजिए कम से कम छै मिनट के लिए हिट होने दीजि तो यहां जब तक हीट हो रहा है मैं बैटर को देख ले रही हूं चेक कर ले रहे हैं तो यहां थोड़ा सा आयल लाइट करेंगे आपके पास आयल बटर जो भी हो तो आप टीन में डाल कर ग्रिस कर लिजिए तो मैंने हो तरफ से मेरा ग्रिस कर लेया घल को अब इसके उपढ़ जाएगा बटर पेपर तो आपके पास अगर बटर पेपर ना हो तो कोई बात नहीं आप यहां मैदा छिड़िक सकते हैं तो यहां पर मैदा भी छिड़िक कर आप काम चला सकते हो कि मैदा सभी चिपिकता नहीं है तो अगर आपके पास मैदा नहीं आप छिड़िकना चाते हो बटर पेपर ही यूच करना चाते हो तो आप एक साधा सा कागच लेजी ये पन्ना जो होते हैं उस पर हम आयल लगा के दोनों तरब से आप बटर पेपर बना सकते हैं तो बटर पेपर आपका काफी बनेगा तो यहाँ पर मैं देख लेगा काफी स्मूड टाइप पर हो चुका है मारा बैटर अब साथ ही जाएग वन बाई टू टिस्पून बेकिंग सोडा यहाँ पर मैंने वन बाई टू टिस्पून बेकिंग सोडा लिया है वन टिस्पून मैंने बेकिंग पॉडर इसका ध्यान रखना है आपको कितना बेकिंग सोडा लेना है कितना बेकिंग पॉडर लेना है तो यहाँ मैंने डाल कर और साथ ही एड़ कर देंगे थोड़ा सा दूद क्योंकि बैटर भी मेरा थोड़ा सा ठीक है तो यहाँ पर मैं दूद को एड़ कर दे रही हूँ और मिला दे रही हूँ जादा हमें बैटर को जोड़ जोड़ से नहीं घुमाना है नहीं चलाना है कुछ इस तरह से आपको बैटर को चलाना है क्योंकि अगर आप ज़्यादा फेट देंगे तो बैटर हमारा खराब हो जाएगा कुछ इस तरह से बैटर को चलाना है और इसे पलट देना है केक टीन में तो जब आप केक टीन में डालिए तो चारों तरफ से आपको केक टीन में डालना है कुछ इस तरफ से मारा बैटर हुआ है तो आप बैटर को देख लिजिए इस तरफ से आपको बैटर बनाना है मैंगो केक में थोड़ा सा ठीक रहेगा तभी ठीक रहेगा ज्यादा हमारा पतला बैटर नहीं होना चाहिए और काफी रबट जैसा जब डालते हैं तो रबट जैसा होने लगता है तो समझ लीजिए आपका बैटर परफिट है तो मैंने चारो तरफ से घुमा कर बैटर को डाल दिया है थोड़ा सा डिप करेंगे ताकि इसका air bubbles निकल जाएं कुछ इस तरह से डिप कर देना है और धकन हटा के देख लेते हैं काफी हीट हो चुका है और इसमें धीरे से आपको हाथ पचा के और इस बैटर को पतिले में र 45 मिनट तक लोव फ्लेम पर रखेगा और हमें हाइफ लेंप बिल्कुल नहीं है हां पर थाली में चेंज करूंगी क्योंकि थोड़ा सा इसमें हावा निकल रहा है तो यहां मैं इस थाली के यूच किया है और कम से कम 40-45 मिनट हमें छोड़ देना है लोव फ्लेम पर हाइप प्लिम पर बिल्कुल मत रखिएगा तो यहां मैं चेक कर ले रही हूं कम से कम 45 मिनट हो चुका है अब इसे कॉटन के कपड़े से हटा दे रही हूं ठाली को और काफी फुली फुली हमारी केक समझ में आ रहा है देखिए इस टिक में बिल्कुल नहीं लगा फिर से दुबारा से हम चेक ले रहे हैं तो देखिए हमारे इस टिक में बिल्कुल नहीं लगा है केक आयो समझस्जाइगा हमारा केक बन चुका है तो यहां मैं 5 मिनट के लिए इसी भगोने में छोड दे रही हूं 5 मिनट के बाद ही निकालेंगे तो पांच मिनट हो गया है अब हमें एक केक को निकाल लेना है बाहर और रख देते हैं ठंडा होने के लिए तो देख रहे हैं कितने होल्स नजर आ रहे हैं इस केक में कि थनडा हो चुका है और ऊचा कू की मदस से और निकाल लेना है वैसा तो चूट चुका था मिरा केक चारों तरफ से निकाल सबसाओ कि अपना है तो लिंगाया गया है और त्यक्रालि के अज़िए कितना होल बना है तो समझी जाए का आपका केक बहुत ही अच्छा बना है तो देखिए मेरे केक में बिल्कुल नहीं लगा है अब इसे क्या करें जो जेम मैंने तयार किया था मैंने फ्रीज में रख दिया था कपी ठंडा हो चुका है इसे हम इसके उपर लगा देते हैं एक सीरम भी लगाया था सीरम मैंने दिखा नहीं पाया तो पहले सीरम मैंने लगा के तभी ये जेम को लगा रही हूँ आप इसमें 20 से कट करके सीरम दोनों तरफ से लगा सकते हो तकि हमारे अंदर से भी जो भी सीरम पहुंच जायत मिठास हो तो यहां पर मैंने सीरम तयार किय था और उसके चारो तरफ से मैंने डाल दिया था उपर से तो चारो तरफ फैल चुका है अच्छे से और इसके उपर यह जेम लगा दे रही हुँ आम का तो छोटे छोटे आम के पिस्थे वो भी लगा दिये हैं और इस तरह से कुछ हुआ है देखिए हमारा कि कितना प्यारा लग रहा है अगर यह रेस्पी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक सस्क्राइब और सेयर करना ना भूले तक तक के लिए राधे राधे राधे